तो आखिरकार माधुरी दीक्षित ने भी मुंबई में अपना आशियाना बना ही लिया। Bollywood में लंबा करियर और शादी के बाद अमेरिका में कई साल बिताकर लौटी माधुरी सालों से किराए पर रह रही थी। पिछले दिनों माधुरी ने एक किराए पर अपार्टमेंट लिया था, जिसका किराया इतना था कि उसकी वजह से माधुरी खबरों में छा गई थी। माधुरी इस घर का 12 लाख रुपए किराया दे रही हैं, लेकिन अब माधुरी ने सबको चौंकाते हुए मुंबई में आलीशान महल खरीद लिया है और इस महल की कीमत है 48 करोड़ रुपए। जी हाँ, माधुरी ने बड़े बड़े Bollywood स्टार को पीछे छोड़ते हुए उनसे महंगा घर खरीद लिया है। टाइम्स नाउ की रिपोर्ट के मुताबिक माधुरी का ये अपार्टमेंट मुंबई के लोअर परेल इलाके में है, जो बहुत हाई पॉश एरिया माना जाता है। उन्होंने इस घर की रजिस्ट्री 28 सितंबर 2022 को कराई थी। यह आलीशान घर पाँच हज़ार तीन सौ चौरासी स्क्वायर फीट का है। अपार्टमेंट में सात कार पार्किंग के स्लॉट भी दिए गए हैं। यह आलीशान घर किसी का भी सपना हो सकता है, लेकिन माधुरी ने इस सपने को पूरा कर लिया है। माधुरी ने साल उन्नीस सौ चौरासी में फिल्मों में डेब्यू किया था, लेकिन करियर के पीक पर उन्होंने एनआरआई डॉक्टर श्रीराम नेने से शादी रचा ली और अपना पूरा करियर छोड़कर अमेरिका चली गई। उस वक्त माधुरी के इस फैसले से हर कोई हैरान रह गया था। इसके बाद जब माधुरी मां बन गई, उनके बच्चे बड़े हो गए, तब वो फिर भारत लौट कर आई। माधुरी ने इसके बाद फिर से फिल्मों में वापसी की, लेकिन वो रिस्पॉन्स नहीं मिला। अब एक बार फिर माधुरी ने जोर लगाया है और उनकी फिल्म मजा मार रिलीज हो रही है। इस बीच माधुरी कई रियलिटी शोज में जज हैं, वहां से वो मोटी कमाई कर रही हैं। बाकी उनके पति मुंबई के सबसे महंगे डॉक्टर्स में से एक माने जाते हैं और उन्हीं पैसों से उन्होंने ये आशियाना सालों बाद खरीद लिया है। हमारी तरफ से माधुरी को उस नए घर की बहुत बहुत बधाई।